मित्रों पहले के युग में ऐसा हुआ करते था जब कोई संत महात्मा इश्वर सिमरन करते थे तो जंगल के सभी जानवर उस महानात्मा के पास आकर बैठ जाते थे और कीरतन में वह बेजुबान जानवर भी इश्वर सिमरन करने लगते थे पहले मुझे यह बात बिल्कुल ह जूट लगती थी क्योंकि जानवरों और हमारे में चीजों को समझने की शक्ती में बहुत ही अंतर है लेकिन जब मैंने यह वीडियो देखा तो यह समझ किया कि उस समय में वह द्रिशे कैसा होता होगा जब जानवर भी संतों के साथ इश्वर सिमरन किया करते थे आप यहां खुद देख सकते हैं कि भक्तों के साथ केतन में यह हीरन कैसे शामिल हो गया और भक्तों की तरह ही इश्वर नाम जब में नाचने लगा